नमस्कार दोस्तों, आज मैं जो जानकारी लेके आया हूं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी है। ये सभी वाहन चालकों के लिए है, चाहे आप ऑटो चलाते हैं या फिर टैक्सी चलाते हैं या फिर आप किसी भी प्रकार की अपनी पर्सनल गाड़ी चलाते हैं, सभी वाहन चालकों के लिए ये बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मैं आज लेके आया हूं। दोस्तों, अगर आप इस जानकारी को छोड़ देते हैं तो आपकी जेब तो ढीली होगी ही होगी, साथ में आप जेल भी जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दिल्ली के अंदर एक ऐसा मामला सामने आया है जिसको देखकर पुलिस वाले भी हैरान हो गए। आपको इनसे कैसे बचना है वो मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। सभी वाहन चालकों से मैं कहना चाहता हूं इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें और समझें, इस मामले को समझें कि आखिर ये मामला क्या है, जिसे देखकर पुलिस वाले भी हैरान हो गए। वो भी समझ नहीं पाए कि आखिर करें तो करें क्या, इस मामले को कैसे सुलझाएं। तो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं कि आखिर ये मसला क्या है जिसने पुलिस वालों के भी होश उड़ा दिए, उनको भी सोचने पर मजबूर कर दिया। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आशु, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल XYZ sab kuchh। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना दोस्तों। और अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो जरूर कर लेना, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पे इसी प्रकार ट्रांसपोर्ट से जुड़ी, आरटीओ से जुड़ी और ट्रैफिक डिपार्टमेंट से जुड़ी समस्त प्रकार की जानकारी हमेशा मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं आखिर दिल्ली के अंदर ऐसा क्या हुआ जिसको देखकर पुलिस वाले भी हैरान हो गए। इस मामले को सुलझाने के लिए उनको खुद समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो करें करें तो करें क्या, कैसे इस मामले को सुलझाएं। दोस्तों ये मामला है एक auto driver का, लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं कहना चाहूंगा सिर्फ auto driver भाई इस वीडियो को ना देखें, टैक्सी ड्राइवर भाई भी देखें, प्राइवेट वाहन चालक भी देखें, सभी वाहन चालक इस वीडियो को देखें, क्योंकि ऐसी घटना किसी के साथ भी हो सकती है, उसकी जेब ढीली हो सकती है, वो जेल जा सकता है। तो दोस्तों बताता हूं मैं आखिर मामला क्या है। दोस्तों कभी आपने एक ही नंबर प्लेट की दो गाड़ियां देखी हैं? नहीं। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा ऐसा ही मामला दिल्ली, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर सामने आया है। एक ही नंबर के दो ऑटो रिक्शा, उस पे लिखा हुआ एड्रेस बिल्कुल सेम, उस पे लिखा हुआ फोन नंबर वो भी बिल्कुल सेम, और दोनों आ गए नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर। अब ये उस चोर की बुरी किस्मत कहें या फिर इत्तेफाक कहें या उस असली मालिक की खुशकिस्मती कहें कि आज वो नकली मालिक आमने सामने आ गया। जी हां दोस्तों, दोनों गाड़ियां नई दिल्ली में एंटर करती हैं, दोनों सवारी लेके आए थे, दोनों ने अपनी अपनी सवारियां नई दिल्ली स्टेशन पे उतार दी और वापसी जाने के लिए सवारी ढूंढने निकल पड़े। दोनों ने ऑटो वहीं पर खड़े कर दिए और सवारी को ढूंढने चले गए। तो दोस्तों वहीं पर खड़ी एक पीसीआर में एएसआई अमर सिंह और उनके हेड कांस्टेबल खड़े हुए थे। उनकी जैसे ही नजर इन दोनों गाड़ियों पर पड़ी, क्योंकि गाड़ियां दोनों पास पास में ही खड़ी थी, जैसे ही इन दोनों गाड़ियों पर उनकी नजर पड़ी तो वो भी एक बार को हैरान हो गए कि ये दोनों गाड़ियां एक नंबर की कैसे हो सकती हैं। उनको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। वो नजदीक जाके देखते हैं तो पता चलता है कि दोनों गाड़ियां तो सेम नंबर की हैं। फिर उन्होंने चेसी पे लिखे हुए एड्रेस को मैच किया तो वो भी एड्रेस भी सेम निकला। फिर उन्होंने फोन नंबर को चेक किया, वो भी सेम निकला। अब वो समझ गए कि इसमें एक गाड़ी असली है और एक गाड़ी नकली है, लेकिन वहां पर ड्राइवर मौजूद नहीं थे। अब उन्होंने सोचा इस मसले को कैसे सुलझाया जाए। उन्होंने एक आइडिया लगाया कि हम ऐसा अनाउंसमेंट करते हैं इस गाड़ी के नंबर के द्वारा कि जो भी इस गाड़ी का मालिक है वो अपनी गाड़ी के पास आ जाए। इससे जो असली मालिक होगा वो पहले आ जाएगा और जो नकली मालिक होगा हो सकता है वो देर से आए, इससे हमें पता चल जाएगा। तो दोस्तों उन्होंने ऐसा ही किया, उन्होंने अनाउंसमेंट किया कि इस गाड़ी का जो मालिक है वो अपनी गाड़ी के पास आ जाए। तो दोस्तों हुआ भी बिल्कुल ऐसा ही, जो गाड़ी का असली मालिक था वो गाड़ी के पास तुरंत आ गया, लेकिन जो नकली मालिक था वो काफी देर के बाद आया। उसके बाद पुलिस वालों ने उन दोनों के डॉक्यूमेंट चेक किए और जो असली मालिक था उसको तो छोड़ दिया, लेकिन जो नकली था उसको पकड़ लिया, उसकी गाड़ी जब्त कर ली। तब पुलिस वालों ने उस असली मालिक से पूछा, क्या आपने इसकी कभी कंप्लेंट कराई, क्या आपको कभी कोई परेशानी या दिक्कत नहीं हुई? तब उसने बताया कि सर मैं काफी दिनों से बहुत ज्यादा परेशान था, मेरे घर पर ऐसे ऐसे चालान आ रहे थे जहां पर मैं कभी गया ही नहीं, मैं चालान भर भर के परेशान हो गया था। तो मैंने पुलिस में कंप्लेंट कर दी कि मेरी गाड़ी के नंबर से मुझे लगता है कि दिल्ली के अंदर कोई और गाड़ी भी चल रही है, क्योंकि मेरे घर पर ऐसे ऐसे चालान आ रहे हैं जहां कभी मैं जाता ही नहीं। फिर उन पुलिस वालों ने और तहकीकात की तो पता चला जो नकली मालिक था उसने वो गाड़ी रोहिणी से चुराई थी और ऐसे ही कोई नंबर डाल दिया अपनी मर्जी से, लेकिन वो नंबर इनकी गाड़ी से मैच कर गया। और जो नकली मालिक था वो लगातार ट्रैफिक के रूल रेगुलेशन तोड़ता जा रहा था और उसके चालान उस असली गाड़ी मालिक के घर पर पहुंच रहे थे। तो दोस्तों अब उस नकली मालिक के साथ जो कानूनी कार्रवाई होगी वो तो होनी ही है, लेकिन दोस्तों यहाँ मैं आप सभी भाइयों को बताना चाहता हूँ, अगर कभी आपके साथ भी ऐसा होता है, आपके घर पर भी ऐसे चालान आते हैं, आपके चालान के मैसेज आते हैं कि आपका आज यहाँ पे चालान हो गया, आपका आज वहां पर चालान हो गया, तो आप ये जरूर चेक कर लें क्या मैं कभी वहां पर गया था या नहीं। अगर आप वहां पर कभी नहीं गए तो ऐसे में अगर आपके पास चालान आता है तो आप तुरंत उसकी पुलिस को कंप्लेंट करें, क्योंकि दोस्तों यहाँ चालान भरने की बात नहीं है, आपकी गाड़ी से हो सकता है क्राइम हो, बड़ा कोई कांड हो जाए, वो कुछ भी कर सकता है क्योंकि उसका असली नंबर नहीं है। तो ऐसे में आपकी जेब तो ढीली होगी ही होगी, साथ में आपको जेल भी हो सकती है। तो अगर आपके पास कोई ऐसा चालान आता है जहां आपने कभी ट्रैफिक रूल नहीं तोड़ा, आप वहां कभी गए नहीं, तो इसको नजरअंदाज ना करें।
तुरंत पुलिस में कंप्लेंट करें, अपनी जेब ढीली होने से बचाएं और दोस्तों जेल जाने से भी बचें। ये सभी वाहन चालकों के लिए है, ये नहीं कि auto taxi या फिर अन्य प्राइवेट भी है, कमर्शियल सभी के लिए है, क्योंकि ये किसी के साथ भी हो सकता है। तो बस दोस्तों यही थी मेरी छोटी सी जानकारी। आशा करता हूं कि आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। मिलते हैं किसी और जानकारी से भरपूर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।